हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका टॉक विद Abdul चैनल पे। आज की अपडेट आईपीआर की तरफ से है, department of atomic energy institute of plasma research, इसकी तरफ से अपडेट आई है और freshers बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे eligibility criteria, qualification, number of post, selection किस तरीके से होगा, सैलरी क्या मिल जाएगी और किस तरीके से अप्लाई करना है, पूरी प्रोसेस सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं शेयर करूंगा qualification, important eligibility criteria, post कौन सी है, नंबर ऑफ वैकेंसीज है, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे ताकि आपको पता चल जाए ये वैकेंसी आपके काम की है या नहीं। अब आगे बढ़ ही रहे हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो आपके दोस्त इस अपडेट में एलिजिबल है। तो देखते हैं, नोटिफिकेशन को ओपन करते हैं। ये नाइन्थ नोटिफिकेशन है आईपीआर का इस साल का, और यहाँ पे अगर हम बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज की तो नंबर ऑफ वैकेंसीज का टोटल नहीं दिया हुआ है, लेकिन करीब करीब यहाँ पे दस पंद्रह वैकेंसीज है, बहुत ज्यादा वैकेंसीज नहीं आई है। लेकिन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप में से बहुत सारे इसमें एलिजिबल रहेंगे। जैसे कि अगर आपने सिविल से डिप्लोमा कंप्लीट किया है आप अप्लाई कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से अगर आपने डिप्लोमा कंप्लीट किया है अप्लाई कर सकते हो, मैकेनिकल से भी डिप्लोमा एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल, कंप्यूटर इंस्ट्रूमेंटेशन सारे एलिजिबल है। एक सवाल आपके मन में आया होगा कि हायर क्वालिफिकेशन जैसे कि बी बीटेक किया है तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, इसका भी मैं आंसर आपको दे देता हूं। लेकिन इससे पहले आप कुछ और चीजें भी देख लो, जैसे कि नंबर ऑफ वैकेंसी सबसे ज्यादा जिसमें हो तो वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसमें ज्यादा वैकेंसीज आई हुई है। सब में सेम क्राइटेरिया है, सिक्सटी परसेंटेज अगर आपके है तो आप अप्लाई कर सकते हो, मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज चाहिए डिप्लोमा में। अब यहाँ पे आपका जो डाउट है उसको क्लियर कर देता हूं। अगर आपने बी बीटेक किया है, एम ई एम टेक किया है या कोई भी एक्सेट्रा डिग्री आपके पास, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। इन्होंने क्लियरली ये पॉइंट को मेंशन कर दिया है, हायर क्वालिफिकेशन एलिजिबल नहीं है। सो किस केस में आप अप्लाई कर सकते हो? आपने अगर डिप्लोमा किया उसके बाद बी बीटेक किया है ना, तो आप अपने डिप्लोमा के बेसिस पे अप्लाई कर दो, कोई इश्यू नहीं आएगा, आपको डिग्री मेंशन करने की जरूरत ही नहीं है और आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज इन्होंने बताया हुआ है कि भाई यहाँ पे अगर मान लो कि पता चलता है आगे चल के कि भाई आपके पास क्वालिफिकेशन ज्यादा है तो मे भी आपको इश्यू आ सकता है। तो फ्रैंकली स्पीकिंग सजेशन यही होगा कि आप ट्राई मत करो। डिप्लोमा जो है, अगर आपने डिप्लोमा किया है उसके बाद कुछ नहीं किया है, आप अप्लाई कर सकते हो। सो ये मेरा सजेशन है। बाकी मैंने आपको एक रास्ता ये भी बताया है कि कैसे अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम क्वालिफिकेशन डिप्लोमा चाहिए। जो ट्वेल्थ जिन्होंने कंप्लीट किया है एंड then degree किया है वो तो अप्लाई ही नहीं कर सकते, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा, फीस वेस्ट हो जाएगी। सो ये मेरा सजेशन है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट में यहाँ पे बताया हुआ है कि अठारह से तीस इयर्स की एज लिमिट है और सिलेक्शन प्रोसीजर देखते हैं। लेकिन सैलरी की अगर मैं बात करूँ ना, बहुत अच्छी सैलरी मिल जाएगी। डिप्लोमा लेवल पे आपको बेसिक पे thirty five thousand four hundred per month मिल जाएगा। अब इसका अगर ब्रेकआउट निकालोगे ना, जैसे कि किस तरीके से जो है अलाउंस वगैरह रहेंगे, तो ये अमाउंट फिफ्टी से सिक्सटी थाउजेंड के बीच में आराम से हो जाएगा।
मंथली इतनी सैलरी शुरुआत में बहुत अच्छी बात है। मेरे हिसाब से अप्लाई कर देना चाहिए अगर आपने डिप्लोमा किया है। बहुत सारे कमेंट्स आते हैं डिप्लोमा के लिए वैकेंसीज लेकर आओ, तो भाई हमारे हाथ में नहीं होता है। जैसे ही अपडेट आई आपके सामने हमने जो है वीडियो बनाकर रख दी है। अब नेक्स्ट बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। देखो सिलेक्शन प्रोसेस में इन्होंने बताया कि हम यहाँ पे टेस्ट या इंटरव्यू कंडक्ट करेंगे और मोस्ट प्रोबेबली ये इंटरव्यू ही कंडक्ट करेंगे। वो बहुत ज़्यादा लंबा रहेगा, वो बात पूरी अलग है, लेकिन बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस आ जाते हैं तो यहाँ पे एक स्क्रीनिंग होगी, फिर टेस्ट होगा या फिर इंटरव्यू होगा। इस तरीके से प्रोसेस चेंज हो सकती है। इन्होंने ये पूरा बताया हुआ है, लेकिन सबसे पहले आपकी age, educational qualification, category certificate, fees receipt, ये सारी चीजें जो है चेक की जाएगी और वैलिड एप्लीकेशंस होंगे उन्हीं को आगे प्रोसेस में डाला जाएगा। तो इस चीज का खास ध्यान रखना। यहाँ पे जो है अगर टेस्ट होती है तो उसकी पैटर्न जो है वो बताई नहीं है, लेकिन multiple choice objective type questions रहेंगे और उसके बेसिस पे आपका पर्सनल इंटरव्यू में सिलेक्शन होगा। सो, अगर बहुत ज्यादा एप्लीकेशन होंगे, टेस्ट होगी प्लस इंटरव्यू होगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो डायरेक्ट इंटरव्यू ही रहने वाला है। सो, आप अप्लाई कर सकते हो। अब S C S T female candidates के लिए कोई भी फीस नहीं है। आप अगर दूसरी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आप अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो आपको दो सौ रुपए पे करने हैं। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, ईडब्ल्यूएस के लिए कोई भी फीस नहीं है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हो तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। अब अप्लाई कहाँ जाके किस तरीके से करना है और इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहेगी, अब आप अप्लाई कर सकते हो आईपीआर की वेबसाइट से। मैं आपको लिंक वगैरह कहां जाना है बता दूंगा, लेकिन ये एप्लीकेशन ऑलरेडी ओपन हो चुका है थर्टीन सितंबर से और इसकी जो लास्ट डेट है वो है थर्टीन अक्टूबर। एक महीने का टाइम मिल जाता है, सोच समझ के आराम से अप्लाई करो। और आपको क्या-क्या चीजें रेडी रखनी होगी, passport size photo, proof of age, educational qualification, experience अगर है तो, certificate of caste, application fee and उसके अलावा के कोई भी रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपको लगते हैं अटैच करने हैं तो कर देना। इसी के साथ आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। फिर अगर सिलेक्शन होता है आपको कॉल, ईमेल सारी चीजें आ जाएगी। सो अब अप्लाई करना है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे सारी इंफॉर्मेशन है, ये नोटिफिकेशन की भी लिंक है और वहां पे अप्लाई नाउ का बटन मिल जाएगा जिस पे क्लिक करके आप डायरेक्टली जाके अप्लाई कर सकते हो। आई होप आपको पूरा नोटिफिकेशन पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। ऐसे और भी वीडियोस हम daily latest job vacancies discuss करते हैं इस चैनल पे, तो सब्सक्राइब कर लो, ये चैनल आपको काफी हेल्प करने वाला है। दैट्स इट फॉर टुडे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।